तो दोस्तों यह रहा हमारे पास यहाँ पर Realme C30 और आज इस वीडियो में हम इस फोन का बेंटेश करके देखने वाले हैं और देखने वाले कि यह जो फोन है वो हमारा बेंटेश सर्वाइब कर पाता है कि नहीं दोसों यह रहा हमारे पींटेश सपले में जिसको कुछ भूपस्ते सइड में और आप देख सकते हैं इस तरह को यहाँ पर इस तरह को हो रहत है अगर आपने पिछ़ली वीडियो देखी है जिसमें वह फोटब बादर future हो रोक है मैं दो डूरूरूर्ट हो रखा है ड्रॉप टैश्ट हो रखा है उसमें चुछ कुछ इस तरह की हो चुए है पिछली वीडियो में थोल्ब सा वाइबरेट कर रहा था हम लेकिन अब मैंने बटन दबा गे देखा तो आप तो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है मैं हम कम्लेटी देड हो चुका है तो आज की इस्टेट में उसका बेंट mayo और गर बैद कर पाता था उखता है कि नहीं तो workflow घ्ड कर तो यह नहीं हो रहा सुच्छ रहा है और बेटीघ को भी नहीं हो रहा आप देखते हैं भी बिल्कुल सीधा है हमारा फोन बागी काम देखर करी निरफत कुछ नहीं कर सकते हैं तो आप थोड़ा जोर से करते हैं थोड़ा बढ़ाते हैं और फिर देखते हैं कि बैंड होता है की नहीं होता अब मैं अपना पूरा जोर लगांगो इस तरीके से फिर देखते हैं बैंड होता की नहीं होता अरे यार पूरा जो लगाने पर भी बैंड नहीं हो रहा बिल्लिवालडी मादल काफी अच्छी है इस फोन की यूंकि देखिए बिल्कूल भी हल्का साथ थोड़ा सा वैसे हल्का सा बैंड हुआ है पर इतना कुछ खास फर्क नहीं बड लगाया उसके असाबस तो उसको टूर जाना चाहिए था पर खेयर बचे गया है मतलग बीडिट गई काफी अच्छी है ऐसकी आप थुर्डा बैक साइड को भी करके दे से हैं कि ये बैक सैड को भी कि बैंड होता है कि नहीं तो ये backside वो भी band नहीं हो रहा है काफी सा अजो लगाने के बाद भी हलका से देखिए हम पर इस त्रीकिस हलका सा यह band हो रहा है बार हलका सा band हो गया है बाकी साथ cover वोतर गया है वो तो फ़हले ही बुदर गया था जिब इसका drop test कर दा उसका कुछ नहीं कर सकते हैं वो तो फ़हले उसी वह से निकला होगा बाकी यह band इतना इजी नहीं होने वाला अपना हाथ यहां पर लगांगा और उपर सतना पूरा वजन इसके उपर यहां पर दे दूँगा और फिर तो पक्काय बैंड हो जाएगा फिर देखते हैं band होता है कि नहीं होता फिर भी तो मैं पूरा जोर लगाता है इसके उपर यार काफी बदिया build quality है यार इतना साथा रो मेरा weight यहां पर 70 kg है और मैंने पूरा weight लगा दिया उसके बाद इसमें अलग से अपना जोर लगाया उसके बाद भी यह band नहीं हुआ और हलका सा देखिए हलका सा band हुआ है यहां पर बस लेकिन कुछ खास फर्क नहीं पड़ा है मतलब फोन की build world सच में काफी अच्छी है इतना एज़ी आपका फोन जोर बैंड नहीं होने वाड़ा बैक साइड को कर देखते एक बार बैक साइड को भी सेम तरीके से बैक साइड को भी बैंड नहीं हो रहा हलका से बैंड हो गया है यहां पर हलका से एक क्रैक आ चुका है लेकिन वैसे फोन के मुकाबले जितना मैंने जोर लगा उस हिसाब से तो मेरे हिसाब से बिल्कुल भी बैंड नहीं हुआ है क्योंकि इसकी build quality यार काफी अच्छी है क् इतना जोर लगाने के बाद भी सारे फोन मेरे आज से इतने फोन अभी तो क क मैंने बैंड करें पुछा यहां यहां कुल क्रैक हो जाते हैं टूटी जाते हैं लेकिन य- फौन भी टूटा नहीं है रहा खेर उतस आ चूट के बाद तो कोई भी पोन था घुद होना ही होना पृटने से बैंड नहीं खीया थी आप आप टेंटो यूँक्न नहीं यार यह फोन तो बिलकुल भी बैंड नहीं की आपके सामने देखी अरूपा नहीं को जोड लगाया आपके तक बनिshirt security फ़िसके बाल पर देंड कमेंड शीया हालका फूर्गा यह बैंड हो चुका है तो आप दबाऊगे इसको तो यह सही हो जाएगा यह दिखिए यहां पर सही होगा लगबग थोड़ता और सही करोगे तो आप सही होई जाएगा हमारा फोन बिल्कुल यहां पर सीधा हो चुका है अब बाकी वीडियो देख सकते हैं म मैंने बैंड टेस्ट कर रहा है उनमें फोनों क्या हाल हुआ है जब मैंने इस तरह से उनको बैंड गर रहा है लेकिन इस फोन को देखिए उसके मुकाबले तो बहुत बढ़िया क्वालिटी है इस फोन की जो यह लगभग मतब ना के ब्राबरी बैंड हुआ है तो मेरे हिस इस फोन ने हमारा बेंड टेस्ट तो सरवाइब करी लिया है बाकी टेस्टों के साफ से कुछ नहीं कहा था वो आप जाके देख सकते हैं लेकिन बेंड टेस्ट तो इसने 100% सरवाइब कर लिया है बाकी इसका लास्ट टेस्ट था आप कोई नया फोन माओंगा उसके ऑपर चाहें तो नीचे कोंसा फ़ॉन ओड़र करना चाहिए तो नहीं वह फ़ॉन मंगवा कि उसके उसकी अपप्ट जो भी मैं स्ट्ड िस्ट करता। सारे के सारे किरुके हुआ आप कुभी किहेंगे तो वह टेच्ट भी जुरूर करो हुआ तो दोस्तों फिर बस आज की स्वीडियो में इतना ही, अगर आपको मेरे वीडियो पसले ही स्वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चांग स्प्राइब करें ऐसी और वीडियो देखने के लिए, थैंक यूप बॉचिंग एंड बाइ-बाइ